दोस्तों, आज के सेशन में हम शुरू करने जा रहे हैं classful IP addressing scheme. Last session में हमने देखा था कि ip addressing स्कीम दो तरीके की होती है, एक होती है classful, दूसरी होती है classless. Classful IP addressing scheme में जो हमारी two raise to thirty two address space थी, हमने देखा था दोस्तों, हमारी जो two raise to thirty two address space थी पूरी, मैं आपको यहाँ पर फिर से बता रहा हूँ, ये जो पूरी एड्रेस स्पेस थी उसको <clears throat> अलग अलग हिस्सों में डिवाइड किया गया है, अलग अलग पांच क्लास में डिवाइड किया गया है। इसके दो पार्ट कर दिए गए, इसको बोल दिया गया ए, फिर इसके दो पार्ट कर दिए गए, इसको दे दिया गया बी, इसके दो पार्ट किए, इसको दे दिया गया सी, इसके दो पार्ट किए, इसको दिया डी, और इस पार्ट को दे दिया क्लास ई को। तो इस तरह से पूरी जो two raise to thirty two address space है उसको पांच अलग अलग क्लासेस में डिवाइड किया गया है। कैसे ये डिवीजन किया है यही मैं आपको आज इस सेशन में समझाऊंगा। अगर मुझे ip address दिया हुआ है तो वो कौन से क्लास का है, वो कैसे हम ढूंढ सकते हैं, ये भी मैं आपको आज के इस सेशन में समझाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये डिवीजन करने करने के लिए क्या आइडिया लगाया है आप समझिए कि ये जो मेरा पूरा जो ip address था, मान लीजिए ये टोटल 31 बिट्स है, ठीक है, और ये है मेरा मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट, सबसे पहला वाला बिट। तो लॉजिक क्या लगाया, लॉजिक ये लगाया कि एक हो गया ये जीरो और बाकी के 31 बिट्स, और दूसरा हो गया ये वन और बाकी के 31 बिट्स। ठीक है, तो ये पूरा ये पूरा एड्रेस, मतलब ये use this zero is fix, बाकी के 31 बिट्स के साथ आप खेल सकते हो, मतलब total two raise to thirty one addresses हो गए। ठीक है, तो इसको दे दिया गया क्लास ए को, इसको किसे दे दिया गया, क्लास ए को। तो मतलब ये जो मेरा क्लास है दोस्तों, ये है class A, B, C, D and E. तो क्लास ए में हमारा जो पहला बिट है, हमारे 32 बिट ip address का पहला बिट है, उसको कर दिया गया जीरो, बाकी के 31 बिट के साथ आप खेल सकते हो, मतलब आपके पास total two raise to thirty one IP addresses आप बना पाओगे। बहुत ही सिंपल। ठीक है, अब तो ये क्लास ए को दे दिया। अब ये जो बाकी बचा, मैंने मैं मैं जिस तरह से यहां समझा रहा था, ठीक है, तो उसको उसी को भी उसी को ही स्टेप बाय स्टेप देखें तो वो बेहतरीन होगा। ठीक है, तो ये आधा पार्ट दे दिया गया क्लास ए को। अब जो बाकी बचा, मतलब ये वाला, ये वन जीरो वाली जो ये पूरी सीरीज बची, ठीक है, तो उसमें से क्या किया, दूसरे बिट को उठाया और उसको कर दिया गया फिक्स। यहां पर बोला भाई ये तू जीरो रहेगा, तो अब यहां पर बाकी तीस बिट के साथ आप खेल सकते हो। और बाकी क्या बचा यहां पर, वन वन करके के बाकी के थर्टी बिट्स बचे।
ठीक है, तो ये पूरी एड्रेस स्पेस कितनी होगी, क्योंकि यहाँ पर थर्टी बिट्स हम थर्टी बिट्स के साथ खेल सकते हैं, तो total two raise to thirty हो गए और ये दे दिया गया क्लास बी को। ठीक है, तो ये है मेरा क्लास बी। तो क्लास बी में मेरा पहला बिट होगा वन, दूसरा बिट होगा जीरो और बाकी के तीस बिट के साथ मैं खेल पाऊंगा। तो total two raise to thirty बनेंगे, यहाँ पर टू रेस टू थर्टी वन। ठीक है, तो ये वन, ये जीरो, ये वन और वन। तो यहां पर ये कैसे किया, मतलब ये जो पूरा two raise to thirty one वाला था उसको दो हिस्सों में डिवाइड किया, एक दे दिया गया बी को। ठीक है, अब ये जो टू रेस टू थर्टी वाला बना, मतलब ये वाला, ये टू रेस टू थर्टी वाला, उसके भी दो पार्ट हम करेंगे, एक बिट जीरो रख देंगे और दूसरा वन रख देंगे। मतलब मैं यहां पर एक बिट जीरो फिक्स कर देता हूं, तो ये अब बन गए ट्वेंटी नाइन बिट्स और बाकी जो बचा वो होगा मेरा वन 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 करके और बाकी के ट्वेंटी नाइन बिट्स। ठीक है, तो ये यहां पर ट्वेंटी नाइन बिट्स के साथ मैं खेल सकता हूं, तो total two raise to twenty nine combinations बनेंगे, जिनको मैंने दे दिया क्लास सी को। तो यहां पर क्लास सी में पहला बिट होगा वन, दूसरा होगा वन और तीसरा बिट होगा जीरो। तो ये total two raise to twenty nine addresses मुझे मिलेंगे, क्योंकि थर्टी टू में से ये तीन फिक्स हो गए, बाकी के ट्वेंटी नाइन के साथ मैं खेल सकता हूँ। ठीक है, <coughs> मतलब यहाँ पर ये डिवीजन किस तरह से किया कि भाई इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया और एक को दे दिया गया क्लास सी। अब यहाँ पर ये जो total two raise to twenty nine addresses बचे उसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया, तो उसको दो पार्ट में भी इसी तरह से डिवाइड करेंगे। क्या <coughs> क्या करेंगे, एक को मैं जीरो दे दूंगा और बाकी को मैं वन दे दूंगा। तो अब यहां पर मेरे पास ट्वेंटी नाइन नहीं, अभी मेरे पास ट्वेंटी एट बिट्स बचे और यहां पर भी मेरे पास ट्वेंटी एट बिट्स बचे खेलने के लिए। तो यहां पर two raise to twenty eight combinations होंगे और इसे दे दिया गया क्लास डी को। यहां पर भी total two raise to twenty eight combinations होंगे, इसे दे दिया गया दोस्तों क्लास ई को। ठीक है, मतलब यहां पर <clears throat> अगर पहला बिट वन है, दूसरा वन है, तीसरा वन है और चौथा बिट जीरो है, राइट, तो बाकी के ट्वेंटी एट बिट के साथ खेल सकते हैं। Total two raise to twenty eight IP addresses बनेंगे और यहां पर वन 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 और वन और बाकी के ट्वेंटी एट बिट के साथ खेल पाएंगे। यहाँ पर total two raise to twenty eight addresses बनेंगे और ये हो गया मेरा क्लास डी, ये हो गया मेरा क्लास ई और यहाँ पर ये मेरी एड्रेस स्पेस में ये बन गया ये डी और ये बन गया ई। तो दोस्तों इस तरह से डिवीजन हुआ कुछ।
मतलब मेरा क्लास ए का कोई भी ip address होगा उसका सबसे पहला बिट जीरो होगा, क्लास बी का एड्रेस होगा उसका पहला बिट वन होगा, दूसरा जीरो होगा, क्लास सी का होगा पहला वन, दूसरा वन, तीसरा जीरो होगा, क्लास डी का होगा उसका पहला वन, दूसरा वन, तीसरा वन, चौथा जीरो होगा, और क्लास ई का होगा उसका पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा बिट सारे वन होंगे। First four bits will be one. ठीक है। <coughs> तो मान लीजिए दोस्तों अगर मुझे बाइनरी में ip address दिया गया है, ठीक है, बाइनरी में ip address दिया गया है और मुझे पूछा गया है भाई इसका क्लास क्या होगा, तो मैं क्या करूंगा, मान लीजिए मुझे ये वाला ip address दिया गया है कुछ ऐसा, <coughs> वो ip address है one one zero one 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 और पीछे सारा कुछ है अप टू थर्टी टू बिट्स, ठीक है। I am interested in first four bits only, ठीक है। अब अगर मान लीजिए पहला बिट मैं ऑब्जर्व करूंगा, पहला बिट अगर जीरो है तो वो हो गया क्लास ए का, लेकिन पहला बिट जीरो नहीं है, पहला बिट वन है तो मैं दूसरा चेक करने जाऊंगा। दूसरा बिट अगर जीरो है तो वो हो गया क्लास बी, लेकिन दूसरा बिट भी अगर जीरो नहीं है, वन है, तो मैं तीसरा बिट चेक करने जाऊंगा। अगर तीसरा बिट जीरो मिला तो ये हो गया क्लास सी। आप देख लीजिए तीसरा बिट जीरो है तो ये हो गया क्लास सी। तो ये एड्रेस बन गया दोस्तों मेरा क्लास, सॉरी क्लास सी का। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान। अब दोस्तों अगर मुझे dotted decimal notation में एड्रेस दिया है, मान लीजिए मुझे एड्रेस दिया है <clears throat> कुछ ऐसा one nine two point one, let's say six eight point one point one, इस तरह का मुझे एड्रेस दिया है और मुझे ये चेक करना है कि भाई ये एड्रेस कौन से क्लास का है। तो मैं क्या करूंगा, ये 192 को मैं बाइनरी में कन्वर्ट करूंगा और बाइनरी में कन्वर्ट करने के बाद मैं पहले इतने चार बिट्स को ऑब्जर्व करूं तो मुझे पता चल जाएगा कि भाई वो कौन से क्लास का है। लेकिन ये दोस्तों थोड़ी लंबी प्रोसेस हो जाएगी, भाई इसको मैं बाइनरी में कन्वर्ट करूं, ये सारी चीज़ें करूं। उससे शॉर्टकट मेथड है हमारे पास। हम पहले बाइट को, सभी जो क्लास है मेरे उसके फर्स्ट बाइट को हम ऑब्जर्व करेंगे और फिर उसके ऊपर से डायरेक्टली dotted decimal notation के ऊपर से किस तरह से हम कौन सा ip address कौन से क्लास का है ये कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूं। आए तो देखते हैं। तो मान लीजिए दोस्तों पहले क्लास ए की बात करते हैं। तो ये है मेरा दोस्तों क्लास ए। हमें पहले बाइट पे ही कॉन्सेंट्रेट करना है तो हम बाकी के तीन बाइट को अभी के लिए इग्नोर कर देंगे। पहले बाइट से ही हमें पता चल जाएगा ये ip address कौन से क्लास का है, तो बाकी के तीन बाइट को हम इग्नोर कर रहे हैं, पहले बाइट पे कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, पहले बाट बाइट के ये आठ बिट है। हमने अभी अभी देखा दोस्तों कि क्लास ए में जो पहला बिट होता है वो होता है जीरो। तो पहला बिट होगा मेरा क्या, जीरो। तो पहला बिट अगर मेरा जीरो है, फिक्स है, तो यहां पर बाकी के बिट्स में मैं खेल पाऊंगा। ये होगा zero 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 zero, फिर ये पहला बिट फिक्स और बाकी मैं खेल सकता हूं zero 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 one. तो ऐसा करते करते ये हो गया मेरा जीरो और बाकी के बिट्स होंगे one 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 one. ठीक है, यहाँ तक इत, इतने तक मैं कॉम्बिनेशंस बना पाऊंगा। पहला जीरो फिक्स और बाकी के सात बिट के साथ मैं खेल पाऊंगा। Total two raise to twenty seven, sorry two raise to seven, that is one twenty eight combinations बनेंगे। तो <coughs> आप देखिए कि ये जो मेरा पहला बाइट है उसका अगर मैं डेसिमल लिखूं दोस्तों तो ये होगा जीरो, ये होगा वन से लेकर के ये लास्ट वाला होगा मेरा वन ट्वेंटी सेवन। तो क्लास ए का जो फर्स्ट बाइट होगा उसकी रेंज जीरो से लेकर के वन ट्वेंटी सेवन तक की होगी। ठीक है, तो आए मैं इसको, इसको आपको एक पूरे टेबल बनाकर मैं यहाँ पर लिख दूं तो आपको समझ में आ जाए, राइट। तो, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा, सॉरी, अरे यार क्या करेंगे, हाँ यहां पर मैं लिखूंगा क्लास और यहां पर उसका हम फर्स्ट बाइट लिखेंगे। ठीक है, तो ये हमने क्लास ए की बात कर दी, उसका फर्स्ट बाइट जीरो से लेकर के वन ट्वेंटी सेवन के बीच का होगा, ये देख लिया। अब आए दोस्तों क्लास बी की बात करते हैं। ठीक है, तो मेरा क्लास बी, उसमें अब हम सभी के फर्स्ट बाइट पे ही बात कर रहे हैं, फर्स्ट बाइट पे ही कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं। ठीक है, तो उसका फर्स्ट बाइट होगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, उसमें आठ बीट है। हमने देखा अभी अभी कि क्लास बी में पहला बीट होता है वन, दूसरा होता है जीरो। तो पहला बीट कंपलसरी वन, दूसरा बीट जीरो। अब बाकी के छः बीट के साथ मैं खेल सकता हूँ, तो बाकी के छः बीट में सारे जीरो रख दूँ तो ये बन जाएगा मेरा पहला, और ये वन, ये जीरो और बाकी के सारे अगर मैं वन कर दूँ तो ये बन गया मेरा क्लास बी का लास्ट कॉम्बिनेशन पहले बाइट के लिए, ठीक है। तो ये क्या बना दोस्तों, हमें यहां पर ये क्या मिला, इसका डेसिमल क्या होगा, दिस विल बी 128, और इसका डेसिमल क्या होगा, <coughs> सो दिस विल बी 191, ठीक है, इसका डेसिमल होगा 191। तो क्लास बी में हमारा जो पहला बाइट होता है वो 128 से लेकर के 191 तक का होता है। तो इसे हम ऐड कर दें भाई, क्लास बी जो होता है उसमें 128 से लेकर के 191 तक की रेंज होती है। अब इसी तरह से क्लास सी का हम बात करें तो क्लास सी है मेरा, उसके फर्स्ट बाइट की हम बात कर रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 बिट है, ठीक है। तो उसमें हमने देखा पहला बिट 1, दूसरा 1, तीसरा 0। अब मैं बाकी के 5 बिट के साथ खेल सकता हूँ। अगर मैंने बाकी के 5 बिट सारे 0 ले लिए तो ये क्या बन जाएगा दोस्तों, मेरा पहला वाला कॉम्बिनेशन, और बाकी के 5 बिट मैंने सारे 1 ले लिए तो ये लास्ट वाला कॉम्बिनेशन बन जाएगा, ठीक है। तो इसका डेसिमल क्या होगा, दिस विल बी 192, और इसका डेसिमल होगा दोस्तों 223। तो क्लास सी का फर्स्ट बाइट 192 से लेकर के 223 तक की रेंज में होगा। तो आए इसको हम ऐड कर देते हैं हमारे टेबल में। क्लास सी में 192 से लेकर के 223 तक होगा हमारा पहला बाइट। अब आए बात करते हैं क्लास डी की। यही चीज करेंगे हम। क्लास डी उसके पहले बाइट के बारे में बात कर रहे हैं, उसमें 8 बिट होंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8। उसमें हमने अभी अभी देखा कि भाई पहला बिट 1, दूसरा 1, तीसरा 1, चौथा 0, ये 4 बिट फिक्स होते हैं। बाकी के 4 बिट के साथ खेल सकते हैं, तो ये 0 0 0 0 और बाकी के 4 बिट 1 1 1 1 होंगे, तो वो होगा मेरा लास्ट कॉम्बिनेशन। ये तो फिक्स है। तो इसका डेसिमल क्या हुआ दोस्तों, इसका डेसिमल हुआ 224 और इसका डेसिमल होगा 239। तो क्लास डी जो होता है उसके ip address का पहला बाइट 224 से लेकर के 239 तक हो सकता है। तो यहाँ पर उसकी एंट्री कर दे कि भाई ये जो क्लास डी होता है उसमें 224 से लेकर के 239 तक होते हैं। अब बचा लास्ट क्लास जो कि है क्लास ई। दोस्तों क्लास ई में आ, पहले बाइट के बारे में बात करें तो उसमें 8 बिट होंगे, 1 2 3 4 5 6 7 और 8। हमने अभी अभी देखा कि उसके पहले 4 बिट 1 होते हैं तो हम बाकी के 4 के साथ खेल पाएंगे। तो पहला कॉम्बिनेशन बनेगा 0 0 0 0, दूसरा बनेगा 0 0 0 1, ऐसा करते करते मेरा लास्ट कॉम्बिनेशन बनेगा 1 1 1 1। So this is 1 1 1 1। तो ये जो पहला कॉम्बिनेशन है उसका डेसिमल क्या होगा दोस्तों, this will be 240 and this will be 255। तो क्लास ई में जो ip address होगा उसका पहला बाइट 240 से लेकर के 255 की रेंज में होगा, तो उसे भी हम हमारे टेबल में ऐड कर दें। तो क्लास ई में 240 से लेकर के 255 तक की रेंज का होगा। ठीक है, तो ये हो गया पहला बाइट ऑब्जर्व करके हम कैसे उसका क्लास निकाल सकते हैं। मान लीजिए मैं एक आपको क्वेश्चन पूछता हूं, IP address 172.1.1.3 belongs to which class? ठीक है, तो सिंपल, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। ये ip address कौन से क्लास में है? 172.1.1.3। तो मुझे क्या करना है, मुझे उसका पहला बाइट ऑब्जर्व करना है दोस्तों। पहला बाइट क्या है? 172। 172 कहां पर आता है? 172 comes between 128 and 191, so this address belong to class B. तो ये होगा मेरा आंसर। बहुत ही सिंपल है, हमें जो ip address दिया गया है उसके पहले बाइट को ऑब्जर्व करना है और यहाँ से ये वैल्यू निकालनी है। आपको ये टेबल दिमाग में फिट हो जाना चाहिए। क्लास ए का फर्स्ट बाइट 0 से 127, क्लास बी का 128 से 191, क्लास सी का 192 से 223, क्लास डी का 224 से 239 और क्लास ई का 240 से लेकर के 255। अब दोस्तों जब ये classful IP addressing scheme आई थी पिक्चर में, अभी तो classless यूज हो रही है, लेकिन जब ये आई थी तब ये जो तीन क्लास है, क्लास ए, बी और सी, इन तीन क्लास का यूज होता था ip address अलॉट करने के लिए। IP addresses इन तीन क्लास से ही दिए जाते थे। क्लास डी को स्पेशल पर्पस के लिए यूज करके रखा हुआ था, क्लास डी को मल्टीकास्टिंग के लिए रखा हुआ था, और class E was initially reserved for future use. ठीक है, तो इनिशियली जब ये classful स्कीम पिक्चर में आई तो ऐसा डिसाइड किया गया ए, बी और सी में से हम एड्रेसेस देंगे, क्लास डी को मल्टीकास्ट एड्रेसेस सेंड के लिए करने के लिए रिजर्व रखेंगे और क्लास ई को फ्यूचर पर्पस के लिए रिजर्व करके रखेंगे। लेकिन क्लास ई का यूज आए उससे पहले ही classless पिक्चर में आ गई। तो ये थी दोस्तों classless IP addressing scheme. आज के सेशन में हमने देखा कि किस तरह से ए बी सी डी ई में डिवीजन होता है, बाइनरी से किस तरह से क्लास डिटरमाइन कर सकते हैं, dotted decimal notation से किस तरह से हम उसका क्लास डिटरमाइन कर सकते हैं। आगे की चीज़ें और डिटेल में, हर एक क्लास के बारे में और डिटेल में आगे के सेशन में देखेंगे। Thank you.